एक वैटलो दिएर स्टुडेंट्स आज हम आपके सामने एक टॉपिक ले के आए हैं आज का हमारा टॉपिक है यह रहेगा आज का टॉपिक ब्रायो फायट फैफिक taraf बेटा, ब्रायोफाइट पर आज का topic रहेगा तो आज हमने पढ़ना है ब्रायोफाइट ठीक है न, ब्रायोफाइट ठीक लेट में तेल यू if we talk about ब्रायोफाइट the ब्रायोफाइट have been derived from a Greek word ब्रायोण ठीक है न, ब्रायोण का मतलब होता है मौवस ब्रायोण का मतलब होता है मौवस and the second term is, that is, phyton this phyton means, this phyton means plant और we can say that ब्रायोफाइट are known as they are also known as मौवस ठीक है न, अब this is the group of the simplest and primitive plants इसमें क्या आते हैं इसमें आते हैं, बेटा, simplest और प्लस आते हैं, primitive plants ancient type plants आते हैं, ठीक है न और इसको, ब्रायोफाइट को किस किलास में रखा गया है, बेटा ये बात भी आपने याद धक नहीं है ब्रायोफाइट को रखा गया, कलास embryo phyta में इसमें रखा गया है कलास embryo phyta में ब्रायोफाइट को रखा गया है आई बस हम आचा उसके बाद अगर हम आगे बढ़ेंगे आगे क्या बताएंगे इसमें याद दखना है यह जो ब्रायोफाइट से इट टेक्स आप पोजीशन एक इंटरमीडियेट पोजीशन अकोपाइग करता है इट टेक्स एंटरमीडियेट पोजीशन बिट्वीन अगर मैं एक साइड से अलगी लेलू और एक साइड से टेरिडोफाइट लेलू ठीक है नहीं टेरिडोफाइट लेलू यह अलगी और टेरिडोफाइट के बीच में लाई जो करता है वो क्या करता है लाई वो करता है लाई बेटा आपका देट इस ब्रायोफाइट वो क्या जादा तर एक्वाइटिक होते हैं जो टेरिडोफाइट्स हैं यह मैं जादा तर क्या कहते हैं टेरिस्टल होते हैं अगर हम ब्रायोफाइट्स की बात करेंगे तो ब्रायोफाइट्स के लिए दोनु चीजें पॉसिबर हैं इसके लिए दोनु चीजें होनी चाहिए यह अप ब्रायोफाइट के केस में water जो है वो necessary है for fertilization that's why that's why bryophytes that's why bryophytes are known as amphibian bryophytes are known as amphibians of the plant kingdom bryophytes को क्या बोलते हैं amphibians of the plant kingdom बोलते हैं ठेक है न clear हैं तक आचा उसके बाद आपने इसमें याद रखना है कि अगर हम let we talk about fossil bryophytes let we talk about fossil bryophytes क्या होते हैं fossil bryophytes अगर हम बात करेंगे fossil bryophytes की तो fossil bryophytes को record किया गया है जब हम देखते हैं न geological time scale geological time scale वैन वी टार्क अबोर geological time scale तो सबसे ज़ादा recorded vessels जो देखनो को मिलते हैं वो देखने मेर कुई से जादा रिकॉर्डिट टो से सी जोटीड एरा में देखने को बिलते हैं कि उसके बाद आता है दूसरा एरा मीजा ऑफ एरा इससाथ में आता है एक औख जिसको क्याते हैं पेलियो जोईक एरा ठीक है इन तीनों को ही देखा जाता है इन तीनों में ही देखा जाता है सीनोजोइक, मीजोजोइक और पेलियोजोइक एरा ये रिकॉर्ड बताता है इनके बारे में अगर हम let we talk about in India अगर हम इंडिया की बात करेंगे तो most of the जो species हैं ब्रायोफाइट्स की अगर हम इंडिया की बात करेंगे जो ब्रायोफाइट्स की species हैं वो ज्यादा तर हमें देखने को मिलती है एक तो देखने को मिलती है नौदरन हिमाल्याज में और देखने को मिलती है सौदरन हिमाल्याज में इसके अलावा देखने को मिलती है निलगरी जैसे रासिया है रासिया है यह मारकंशिया है यह कहां पर पाए जाते हैं यह तीनु जो है बिटा यह पाए जाते हैं इसके अलावा आपने next क्या याद रखना है कि जो plant body है देखिई इसमें एक आता इडा for dominant phase बमदल्ब ज्यादा तर phase इसके life cycle में देखने को मिलता है तो इसका जो dominant phase आता है वो इसका जो dominant phase है let me recall you इसका जो dominant phase है बेटा वो आता हमारा gametophyte कया आता है इसका जो dominant phase है वो आता है हमारा gametophyte section को अच्छे से देखना बाद मैं मैं इस पर MCQs भी discuss करूँगा at the end of this lecture मैं MCQs भी ले आऊँगा इस मैंसे ठीक है ने आप देखो आप अगर हम देखेंगे bryophytes में bryophytes जो है बेटा ये जर्नली समाल होते हैं ये कैसे होते हैं लेकर कुछ ब्राइवफाइट जो है वो 70 cm की हाइट तक जा सकते हैं कुछ ब्राइवफाइट जो है वो 70 cm की हाइट तक जा सकते हैं तो ऐसा आपने यह आद दकने एक आता है polytrichum polytrichum आता है ये T-R-I-C-H-U-M ठीक है ने ये polytrichum जो है ये 70 cm तक हाइट तक जा सकता है यह एक और है डैविस सोनिया यह कौन सा है डैविस सोनिया ये दो member है ब्राइवफाइट के ये 70 cm की हाइट तक जा सकते हैं इस इट क्लिर टो आल आफ यू चलिए अब हम इसके देखते हैं कुछ जर्नल करेक्टर्स को अब हम क्या करेंगे इसके डिसके इसके हमने करने कुछ और क्रेक्टर्स Prais ठीक है ना अब अगर हम सबसे पहले अगर हमने वेन वी टाक अबोड़ लाइफ सैकल अब राइवफाइट जब हम लाइफ सैकल अब राइवफाइट की बात करेंगे तो the life cycle of properties can be distinguished us into two main types एक आता है इसमें se warum phytic phase एक आता है se warum phytic phase ठीक है न और दूसरा आता है gametophytic phzeit एक आता है se tanks आता है gametophytic phytic phytic आप देखे ये दोनु phytic phase जो है न वेडि वी compare दीस दो phytic एट morphological level तो बेटा ये दोनों morphologically different होते हैं, दोनों कौन कौन से हैं, हमने क्या बताया, पहला point, when we talk about the life cycle of bryophytes, the life cycle of bryophytes can be divided into two phases, one is sporophytic phase and the second one is gametophytic phase, ठीक है, बोध इस sporophytic phase and gametophytic, they are morphologically different, अगर ये morphologically different है, तो इसके लिए एक term use होती है, that is they are heteromorphic, क्या, ये दोनों क्या है, ये दोनों बेटा है, heteromorphic, अगर दोनों सेम होते, अगर दोनों सेम होते, if condition अगर सेम होती, तो उससे कहा जाता, homomorphic, morphic मतलब morphology, homo मतलब same, ये hetero है, hetero मतलब क्या हुआ, different, hetero मतलब क्या हुआ, different, they are morphologically different, तो पहला point आपको समझ आया, कि gam प्राइब सैकल अप्राइब फाट्स में प्रेजेंट होते हैं और दोनु जो है इसलिए इन्हें चाजाता है हट्रो मॉर्फ देखिए दूसरी बात हम दूसरा पॉइंट हम देखेंगे अगर हम बात करेंगे गैमीटोफिटिक फेज की अगर हम बात करेंगे गैमीटोफिटिक फेज की let we talk about gametofetic phase, देखें यह जो gametofetic phase है, यह ज़दा conspicuous होता है, यह ज़दा time तक रहता है यह होता है, long lived, conspicuous होता है, बेटा, यह independent होता है, कैसा होता है इसके साफ-साथ में यह independent भी होता है और green होता है ये independent होता है green होता है मतलब अगर green है तो photosynthesis करेगा इसके साथ साथ ये इसमें freely branched भी होता है ये freely branched भी होता है ऐसे अगर हम देखेंगे ये तो हमने बढ़ा gametophytic phase के character अगर ऐसे हम देखेंगे sporophytic phase को Sp horrific phase, Jadi Shorter अलमिक होता है K techniques Sort Lived मैंने क्या पता है जो गेमिटोफिटिक फेज है यह होता है long Ly poisoning 빠щ far जो गेमिटोफिटिक fag इसमे इसमें क्या होता है यह green होता है तो यह क्या इसमें इसमें ञांग ग्री आप देखो़ आप क्या है अगर यह green है photosynthesis करेगा तो sporophytic phase short lived है तो gametophytic phase हम यह कह सकते है कि sporophytic phase जो है it is depend upon the gametophytic phase हम यह ऐसे भी कह से दे कि the sporophyte is depend on gametophyte आई बस हमें clear है तो मैं लिखोंगा इधर में जो sporophytic phase है यह completely depend होता है gametophytic phase में किस case में in case of bryophytes in case of bryophytes ठीक है ना अब देखो आगे अब देखो bryophytes की कुछ primitive forms है bryophytes की कुछ primitive forms है जैसे मैंने बताया racica यह racia पढ़ो इसको racica है और markensia है और क्या है दूसरा markensia ठीक है ना racica और markensia ठीक है ना इसमें जो gametophyte होता है इनमें जो gametophyte होता है इनमें जो gametophyte होता है किस-किस मैं racica और markensia में जो gametophyte होता है बेटा यह होता है prostate क्या होता है क्या होता है prostate होता है और thalloid होता है क्या होता है thalloid मतलब thallus thallus क्या होता है मैंने algae में आपको ये बताया है ठीक है ना आई बास समझ आचा उसके बाद आचा किस-किस में रेसिका और मार के निशा में जो gametophyte है वो prostate और thalide होता है लेकर अगर मैं mosses की बात करू bryophytes में आते हैं mosses भी mosses की जो body है mosses की जो कौन सी body plant body mosses की जो plant body है यह differentiated होती है stem में यह differentiated होती है stem में ठीक है ना और stem मतलब इसमें कुछ axis जैसा होगा ठीक है ना इसके साथ-साथ इसकी जो body होती है इसमें होती है lateral appendages क्या होती है इसमें होती है lateral appendages ठीक है ना जो इसकी plant body है इसमें stem एक axis होता है और होते है साथ साथ में lateral appendage लेकर किसकी बात हम करेंगे जब हम बात करेंगे तो mosses की clear यहां तक आगे बढ़े देखिए आप अगर हम देखेंगे in case of bryophytes true root bryophytes में true root जो है बेटा यह होती है absent bryophytes में true root नहीं होती है लेकर root like structures होता है जो basically एक filamentous structure है क्या है इसके बालावा true root के अलावा इसमें present क्या है फिर instead of this इसमें होता है rhizoid present क्या होता है इसमें इसमें होता है rhizoid present ठीक है इस rhizoid का क्या काम है इस rhizoid का का काम है इसका function क्या है absorption और encourage इसके दो कवम है एक है encourage और absorption य देको अगर हम बात करेंगे इस राइज़ाइड की हम किसकी बात करें रूटस राइज़ाइड's are present in case of ब्राइज़ाइड या इनके सब तो देखो, यह यैवाहिए यीूनी-सेलूलर होगा क्या है तो और전 की जीक्किन होगा क्या होगा Rhizoid Unicellular और Unbranched होगा लेकर यह Rhizoid Multicellular भी हो सकता है क्या यह Rhizoid Multicellular भी हो सकता है और क्या हो सकता है यह Branched ठीक है नहीं आप देखो यहाद हखना Multicellular और Branched Rhizoid जो है यह present होता है Bryopsida में Bryopsida में Multicellular प्लस Branched Rhizoid present होता है यह Unicellular और Unbranched Rhizoid जो है यह Unicellular और Unbranched Rhizoid जो है यह किस में प्रेसन होता है यह Unicellular and Unbranched Rhizoid यह दो क्लासिस आती है Bryopsides की उन में होता है एक होता है इसमें Hepatikoopida Hepatikoopida और एंथ्रो एंथ्रो सरी एंथो सिरॉपसीडा थिक है न है फिडोक उपसीडा एंथ्रो सिरॉपसीडा में यह यूनिसेलुलर और अनब्रांच राइजाइड्स प्रेजन्ट होता है ठीक है यहां तक आचा इसके अलावा आपने यहां दखना है कि जो इनकी प्लांट टिक एक इक अना है अओ प्लांट बॉड इमें प्लांट बॉड इगी जो है इस में इस की फश्वाइं सेल्स क्या होते हैं? plant body में क्या होते हैं? paranchymetase cells ठीक है नहीं? और paranchymetase cells के साथ-साथ they lack fully differentiated they lack fully differentiated कौन-कौन से इसमें absent होता? एक बेटा होता इसमें absent xylem और phylum ये दोनों they lack fully diferen cheated cell xylem और ph ernonda इसमें absent होता है आई बस हमोई, आप देखो, let we talk about इसकी अगर हम reproduction की बात करें, most important topic है reproduction in bryophytes, अगर हम इसकी reproduction की बात करेंगे, तो ये reproduce करता है दो तरीके से, एक करता है ये reproduce vegetative तरीके से, और दूसरा करता है ये reproduce sexual तरीके से, आई बस हमोई, आप देखो, आप हम क्या पढ़ेंगे, आप हम इसमें vegetative reproduction की बात करेंगे, देखो, अगर हम vegetative की बात करेंगे, तो vegetative reproduction जो है, ये किसकी form में होता है, बेटा, यह यह throw tubers होगा, यह बेटा यह gameya बनाएगा, यह gameya का बनता है, यह बनता है, बेटा, markensha में, किसमें बनता है, यह बात या दखना, markensha में क्या बनता है, ब अगर हम सेक्श्वार्य प्रोडेक्शन की बात करेंगे इनके सब रायोफाइ्ट तो सेक्टिवार्य प्रोडेक्शन होते है इसमें उग्यामस टाइफ गैसी होती है उगेमस टाइफ होती है इसकी sexual reproduction आप देखो इसमें होते हैं sexual reproduction उगेमस टाइफ में इसमें होंगे sex organ ठीक है ना आप देखो अगर हम बात करेंगे sex organ की ये sex organ होंगे multicellular कैसे होंगे ये होंगे multicellular और क्या होंगे ये ज़्यादा complicated होंगे those are thellofides, sex organs क्या होंगे, यह multicellular होंगे, और जो हमने पढ़ा था न, algae में, thellofides, सबसे ज़्यादा, diversity sex की कहां पर, sex organs की हमें, कहां को, किस class आप algae में देखने को मिलती है, शबाश, यह आप comment section में बताओगे, मैंने पढ़ाया है, तो sex organs जो है, बेटा, multicellular होती है, और यह ज़्यादा advanced है, as compared to, complicated है, you can say that, as compared to thellofides, आप देखो, एक ले लूँँगा, male sex organ, दूसरा हमारे पास, female sex organ, male sex organs को बोलते हैं, enthridia, क्या, male sex organ को बोलते हैं, enthridia, और आप देखो, यह enthridia जो है, यह, jacketed होता है, यह कैसा होता है, यह, jacketed होता है, female sex organ को बोलते हैं, बेटा, यहाँ पे, archegonium, क्या बोलते हैं, female sex organ को क्या बोलते हैं, archegonium, अब देखो, यह जो archegonium है, सीदा-सीदा आता है, इसकी shape बताओ, तो यह flask shaped होता है, आर्किगोनियम कैसा होता है फ्लास्क शेव्ट होता है आई बसामज़ ठीक है न और जो एंथ्रीडिया है ये कैसा होता है ये होता है इलिप्टिकल ये कैसा होता है एंथ्रीडिया जो है ये होता है इलिप्टिकल और आर्किगोनिया जो है ये होता है flask shape आई पास हम आप देखो माल लो यह हमारे पास enthridia इस enthridia के surrounded में ऐसे करके cells हैं इस enthridia के surrounded में ऐसे करके cells हैं, इन cells को क्या बोलते हैं these cells are known as endrocytes, क्या हैं इन cells को बोलते हैं endrocytes तो question कैसा बन सकता है, आप बताओ जी enthridia के surrounding में जो cells होते हैं वो jacketed होते हैं, बताओ जी वो cells किसके बने हैं, तो आपने याद रखना है वो बने हैं endrocytes endrocytes के बने हैं आई बस हम उसके बाद देखो अब यह male sex organ है यह female sex organ है दोनों की fertilization होगी दोनों की क्या होगी, fertilization होगी तो बनेगा zygote, अब देखो during fertilization water is necessary during fertilization water is necessary, मान लो एक drop of water इसके लिए जरूरी है तो water is necessary for fertilization, आई बस समझ आदो बहुत सरे endrocytes जो हैं वो neck region पे enter होते हैं लेकर एक ही approach कर सकता है egg के साथ पहले और वो बना जाकता है deployed zygote आई बस समझ आप देखो, ये क्या बना, ये मैंने बताया ये male gamete है और ये female gamete है दोनों के बीच में fusion हुआ, fertilization हुआ water necessary था तो बन गया हमारे पास zygote ठीक है नब आप zygote बना तो ये आप किसी resting period में नहीं जाता है ठीक है नब ये सीधा सीधा क्या फिर इमिजेटली डिवाइड कर देता है अब देखो जब zygote divide होगे तो पहली division होगी न तो यहाँ देखना, zygote divide होगे पहली division होती है कौन सी बेटा, transverse हमेशा when zygote divides इनके सब रावफाइड तो पहली division जो है वो transverse होगी फिर्स डिविजन जो है, वो transverse होगी ठीक है न, transverse पहली division कौन से होगी फिर्स डिविजन जो है यह होगी transverse अब transverse होगी तो जो इसमें cells जो इसमें क्या बनेगा फिर, जो upper cells होगे outer cells है, upper cells आप कहा सकते है वो बनाएंगे embryo, क्या बनाएंगे embryo बनाएंगे, तो ऐसे mode of development को कहा जाता है this kind of mode of development is known as exosporic क्या कहते हैं उसको, सोड़ा broad करके लिखूंगा मैं, तो इसमें जो development होथी embryo की, वो होती है exosporic exosporic mode of embryo development तो कौन सी होती है इसमें इसमें होती है, exosporic mode of embryo development वाई बस हम, उसके बाद अगर हम बात करेंगे, इसके sporophyte की किसकी, अगर हम बात करेंगे इसके sporophyte की इस sporophyte को एक और नाम से हम जानते हैं इसको कहते हैं, sporogonium क्या कहते हैं अब देखो, यह sporogonium कहां से develop होता है बेटा तो यह develop होगा it develops from embryo यह embryo से develop होगा आई बाव समुझ और यह simple structure बनाता है without rhizoid, कौन? sporogonium जो होता है it is a simple structure जो होता है without यह क्या होता है? without rhizoid होते है इसमें rhizoid नहीं होगा root-like structure इसमें नहीं होगा sporophyte का दूसरा नाम क्या है? sporogonium यह कहां से develop होता है? embryo से और यह जब बनता है तो क्यासा होता है? यह without rhizoid होता है without rhizoid के साथ-साथ without stem होगा without stem के साथ-साथ without leaves होगा आई बस हमाई उसके बाद देखे यह जो sporophyte है ना यह जो sporophyte है यह जिसको मैंने बोला sporogonium यह completely dependent होता है यह मैंने क्या बताया? यह completely dependent होता है यह completely dependent होता है this sporophyte is completely dependent on gametophyte यह किस पर completely dependent है? यह completely dependent है gametophyte अब देखे अब इस sporophyte में कुछ projection structures निकलेंगे तो अगर मैं बात करूँ sporophyte की तो sporophyte में तीन तरह की projection निकलते है मलब तीन structures यहाँ पर develop होंगे ठीक है ना? तो कौन-कौन सा structure यहाँ पर develop होगा? तो देखे अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले होगा इसमें foot develop क्या होगा? foot foot के बाद इसमें ceta develop होगा और क्या develop होगा? और इसमें develop होगा capsule तो foot, ceta and capsule इनके सब सिपुरोफाइट इस प्रेजेंट आप देखो आप देखो देखे सिरिफ capsule किसमें होगा? यह याद दखने यह exception है सिरिफ capsule है रैसीका में RICC आये रैसीया पढ़ो या रैसीका पढ़ो एक ही बात है capsule किसमें होगा? रैसीका में यह foot and capsule यह जो foot और capsule सिरिफ capsule आगया RICCा में foot पलस capsule यह foot और capsule यह किसमें है? यह आया बेटा कौर सीनिया में यह किसमें आगया? कौर सीनिया में आगया आई बस हमाई? उसके बाद देखो आप क्या होता है? यह जो इसमें sporophyte का बना है sporogenius cell में और यह जो sporogenius cell है यह बेटा क्या? मैंने क्या बादा sporophyte जो है इसमें कौन से cell है? sporogenius cell आप देखो यह जो sporogenius cell है न यह बेटा बनाते है haploid spore क्या बनाते हैं यह applied spore बनाते हैं ठीक है न अब यह जो applied spore है यह applied spore है बेटा यह non motile है क्या यह non motile है यह moment नहीं कर सकते हैं ठीक है और जितने भी spores है वो लगबग shame shape और size के होते हैं आई बसम आप देखो यह non motile spore जो है न यह क्या होगा यह wind से यह wind से disperse होगा यह wind से disperse होगा आप देखो जब क्या होगी जब बेटा आएंगी favorable condition क्या आएंगी जब आएंगी favorable condition तो favorable condition में क्या होगा यह सिपोर जो है यह यहां तो क्या बनाएगा फिलमेंटस जर्म टूब बनाएगा क्या मैंने क्या बदाए यह सिपोर क्या बनाएगा यह सिपोर बनाएगा यह सिपोर बनाएगा फिलमेंटस जर्म टूब क्या बनाएगा यह फिलमेंटस जर्म टूब और ये फिलमेंटस जरम टूब जो है बाद में क्या बनाएगी ये फिलमेंटस जरम टूब जो है बाद में बनाएगी यांग गैमीटो फाइट बनाएगी यांग गैमीटो फाइट बनाएगी ठीक है न और ये जो यांग गैमीटो फाइट है ये जो है क्या बनाएगा में मार्केंशिया में बनाएगी यह अगर मonches की बात करेंगे मonches में जो यंग गैमि टोफाइट है उसको बेटा कहा जाता है प्रोटो-नीमा क्या केती है उसको आ गया एग एक आगल और दूसरा आ गया मार्केंशिया जहाँ एक आगया रेसिका में दूसरा आगया मार के निशा में आई बास हम आज़ा उसके बाद अगर हम ब्रायोफाइट्स की बात करेंगे तो ब्रायोफाइट्स में जो है sex determination जो है यह morphologically distinct होती है मतलब क्यासी होती है यह होती है heteromorphic sex determination क्यासी होती है hetero when we talk about sd that is sex determination यह होती है heteromorphic और यह determine कौन करता है या दखना यह determine होती है environmental factor की वज़ा से भी क्या sex determination is also determined by environmental factors हाई बसमझ तो environmental factor से be determined होता है sex और उससे भी determined होता है किस से heteromorphism से भी sex determined होता है ठीक है नहीं आचा उसके बाद अगर हम देखेंगे आचा उसके बाद अगर हम देखेंगे कि इसके जो life cycle है अगर हम ब्रायोफाइट के life cycle की बात करें देखें जो main plant body वो क्या है वो है बेटा gametophytic ठीक है यह gametophytic plant body जो है यह दो तरह के sex organ बनाएगी और बनाएगी और बनाएगी फिमेल सेक्स और ठीक है नहीं मेल सेक्स और गन को हम क्या कहते हैं आर्की गोनिया और मेल सेक्स और गन को बोलेंगे anthridium बोलते हैं लेकर एक को बोलेंगे anthrozoid क्या बोलेंगे anthrozoid आई बस हमाई अब इन दोनों की क्या होगी fertilization यह भी haploid है यह भी haploid है तो बना zygote यह zygote क्या है 2N इस zygote क्योंगी बाद में germination ठीक है नदे जर्मिनेशन के बाद क्या बनाएगा यह यह बनाएगा sporophyte ठीक है नदे इस लिकोला बना सिपोरोफाइट से क्या बनेगा sporophyte से बनेगा capsule इस capsule से क्या बनेगा इस capsule से बनेगा Spore Mother Cell MC मतलब Mother Cell ठीक है नहीं इस Spore Mother Cell की क्या होगी फिर इसकी होगी Miosis ठीक है नहीं Miosis 1 लख लो Miosis होगी तो Spore Mother Cell क्या थे यह थे Deployed तक यहां तक क्या था Structure Deployed था इस Spore Mother Cell से Miosis होके क्या बना Spore बना इस Spore की फिर से होगी Germination क्या होगी Germination होगी ठीक है नहीं यह Spore यहां तो Direct मैंने बताया Young Gametophyte बनाएगा यहां यह बनाएगा पहले यहां क्या बनाएगा शाबाश जैसे Miosis में बनाता है Proto Nima ठीक है नहीं और इस Proto Nima से Gametophyte बनाएगा Clear है यहां तक यहां तक समझाएगा अब देखो अब अगर जैसे Zygote से लेकर Spore Mother Cell तक यहां तक जो है न यह फेज Let me change the color यह जो यह वाला फेज है यहां तक इस वाले फेज को यह जो Gamet बनाना इसे का जाता है Gametophyte जनरेशन यह कुन सी है यह है Gametophyte जनरेशन और यह वाली जो है न यह कहां से Zygote से लेकर Spore Mother Cell तक इससे का जाता है Sporophyte जनरेशन क्या कहते हैं इसको इसको कहते हैं Sporophyte जनरेशन आई बस समझ तो यह था हमारा Diagramatic representation of life cycle of क्या Life cycle of इस ब्रायोफाइट्स तो ऐसे Alternation of जनरेशन Alternation of जनरेशन का मतलब क्या है जो life cycle ब्रायोफाइट्स का उसमें Regular alternation आती है दो Morphological Distinct Phase आ जाते हैं यह दो Morphological Distinct Phase जो है एक Gametophyte फेज है और दूसरा फेज जो है Sporophyte इन दोनों में चलिए Next पढ़ें अब हमने Discuss करना यह तो हमने पढ़ना कुछ Characteristics Features पढ़ें Next हमारा आता है इसका Classification of ब्रायोफाइट्स Next क्या आता है Next आता है Classification of ब्रायोफाइट्स देखे पहला Scientist पहला Scientist जिसने ब्रायोफाइट्स को Classify करने की कोशिश की थी वो था ब्राउन ब्राउन साब ने क्या कहा 1864 ने क्या कहा आचा इन्होंने क्या किया इन्होंने क्या किया ब्रायोफाइट्स को पहली बार Classify किया ब्राउन ने इसने क्या किया एलगी को भी फंजाई को भी लाइकन्स को भी और मौसिस को भी बाद में क्या आया? बाद में आया लेटर सिस्टम अफ लासिफिकेशन बाद में क्या हुआ? बाद में एक separate group बनाया गया एक बनाया गया थेलोफाइटा थेलोफाइटा में इन्होंने किस-किस को रखा? ठेलोफाइटा में इन्होंने तीन चीज़े को रखा एलगी को रखा फंजाई को रखा और लाइकन को रखा किसमें ठेलोफाइटा में इसके बाद एक और बनाया ब्रायोफाइटा क्या बनाया इस ब्रायोफाइटा में क्या रखा इसमें इन्होंने दो चीज़े रखी एक लखे लिवर रोट्स और किसको रखा और रखा मॉसिस को, किस-किस को रखा लिवर रोट्स को रखा, और रखा मॉसिस को ठीक है, उसके बाद एक साइन्टिस्ट आया जिसका नाम था, इकलर आप देखो, इकलर का बाया 1813 इसके अलावा बहुत सारे साइन्टिस्ट आये उन्होंने भी इसको क्लासिफाई किया, चलिए यहां से आगे हम अब कल देखेंगे